वाई धार्मिक जश्टी से सूरिग रहन का विशेश महत्व है धार्मिक मानिताओं के अनुसार सूरिग रहन को एक अशुप घटना के रूप में देखा जाता है साल 2024 का पहला सूरिग रहन आज यानी 8 अपरिल को लगेगा ये सूरिग रहन भारत में दिखाई देगा या नहीं साथ ही जानते हैं कि सूरिग रहन के बुरे परिनामों में बचाफ के लिए किन विशेश बातों का ध्यान रखना चाहिए और भारत ही समय के नूसार सूरिग रहन 8 अपरिल को रात 9 बचकर 12 मिनिट पर शूरू होगा इसका समद आपन 1 बचकर 20 मिनिट पर होगा इस सूरी ग्रहन के अवधी 4 घंटे 25 मिनिट की होगी हाला कि ये सूरी ग्रहन भारत में ररशनी नहीं होगा इसलिए सूतक काल भी भारत में मानने नहीं होगा लेकिन फिर भी कुछ साबधानिया बढ़ती जा सकती है जिसे आप बुरे परिणामों से बच रहे हैं आलकि सूरी ग्रहन भारत और पड़ोसी देशों जैसे पाकिस्तान, श्वीलंका, नेपाल आधी में नहीं दिखाई देगा लेकिन मुख्य रूप से कैनेडा, मेक्सिको, अमेरिका, प्रशांद, एंटलिया और करनाटक में दिखाई देगा वही सूरी ग्रहन के समय घर से निकलना शुब नहीं माना चाहता मंदिर में रखी मुर्ति को इस पर्श करना या पूजा करना भी अशुब माना चाहता है इसे के चलते ग्रहन के दौरान कई मंदिरों के कपट बंद कर दिये चाते हैं झाल झाल